आपको पता है कि यूपीएससी ने 2024 के लिए नोटिफिकेशन निकाल दिया और उस नोटिफिकेशन को अगर हम ध्यान से पढ़ते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है जो आपको जानना है। पूरा वीडियो देखना, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें उसमें बताई हैं वो मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। फोटोग्राफ जो आप फॉर्म में अपलोड करते हो उसको लेके एक बहुत बड़ा पैराग्राफ यहाँ पे यूपीएससी ने ऐड करा है और उसमें बोला गया कि जब भी आप फोटोग्राफ अपलोड करोगे तो वो 10 दिन से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। मतलब कि अगर आप आज फॉर्म भर रहे हो, आज फोटो अपलोड कर रहे हो तो 4 फरवरी, आज 14 फरवरी है, 4 फरवरी या उसके बाद वो फोटो खिंचवाई होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, उस फोटोग्राफ के ऊपर आपका नाम और कौन सी तारीख को फोटोग्राफ खिंचवाई गई है वो लिखा होना चाहिए। ध्यान से देख लेना, पीछे प्लेन बैकग्राउंड तो होना ही चाहिए, लेकिन जब फोटो खिंचवाओगे तो उसमें नीचे नाम और डेट जिस तारीख को फोटो खींची गई है वो ज़रूर होना चाहिए। साथ में आपका जो फेस है वो फोटो का 3/4 ऑफ द स्पेस लेगा, मतलब कि ये वीज़ा टाइप फोटोज होती हैं प्लेन बैकग्राउंड के ऊपर जिसमें 3/4 एरिया जो होता है वो आपका फेस कवर करेगा, ध्यान रखेंगे। साथ में जिस अपीयरेंस में आप फोटो क्लिक करवा रहे हो उसी सेम अपीयरेंस में आपको यूपीएससी हॉल में जाना है। मतलब कि यहाँ पे एस्पिरेंट के लिए काफी प्रॉब्लम कर दिया कि सपोज करिए आज आपने हेयर कट कराया, बियर्ड ट्रिम कराई, चश्मा पहना हुआ है, नहीं पहना हुआ, व्हाटएवर, अगर आपने ऐसा कुछ करा हुआ है और वो करके आपने फोटो खिंचवाई है, सेम लुक में आपको यूपीएससी हॉल में जाना है। यहाँ पे क्या लिखा है, द कैंडिडेट मस्ट इंश्योर कि जो उनकी अपीयरेंस है must match with their photograph. मतलब कि for instance if a candidate uploads a bearded photograph he must appear with the same look in prelims, mains and interview. मतलब कि अगर आप बियर्ड वाली फोटो डाल रहे हो तो प्री मेंस इंटरव्यू में उतनी ही लेंथ की बियर्ड होनी चाहिए। थिकनेस में भी यूपीएससी यहाँ पे ऑब्जेक्शन रेज कर सकता है। बहुत ज्यादा टफ रूल ये फोटोग्राफ के लिए निकाला गया है, लेकिन आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होना चाहिए। इन गाइडलाइंस का प्लीज ध्यान रखिएगा। चश्मा, बियर्ड हो गई और उसके अलावा जो भी अगर आपको जैसे फेस पे कॉस्मेटिक वगैरह लगाते हो उस चीज़ का ध्यान रखना कि बिना उन चीज़ों के आपको फोटो क्लिक करवानी है और अपलोड करनी है। तो ये थी बहुत इंपॉर्टेंट गाइडलाइन। बाकी वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।